जिहान को इस तरह बार-बार मुझरिम कहना गलत होगा जब तब कि अभी तक उस का कोई जुर्म भी से जल साथ उनके जुर्म की बात बात में करियेंगा मैटे पहले आप उस जुर्म से बचिये जो आप इस अदालत में कर रही है यह जो आप रुप रुप कर अपनी बात अदालत में कह रही है इससे अदालत का वक्त जाया हुआ रहे है और मुझे पूरा विश्वास है कि जब तक पूरी सच्चाई सामने नहीं आ जाती कारून बिहान को गुनेगार नहीं मानेगा और उसको कोई सजा लेगा और मेरे सीएर अदोकेट मिस्टा अतल वो इस एक बात ऐसे बिहान की इंगा लेगा जिसमें बिहाने पेवा चाथिस्ता किया हुआ और कारून अदालत में